एक चीज़ और कह देना चाहते हैं, अंचलाधिकारी बंसी विकेश कुमार महोदय, जिस तरह से आप गालीबाज अंचलाधिकारी के रूप में जिले में प्रदर्शित होने का काम करते, ये आपके लिए सौभाग्य प्राप्त होता कि आपने वीडियो अगर पत्रकारों के मोबाइल से डिलीट नहीं कर दिए होते तो अब तक आपकी गालीबाज अंचलाधिकारी का दर्जा प्राप्त हो जाता और आपकी धज्जियाँ उड़ जाती। लेकिन आपने वीडियो डिलीट कर दिया, ये हमसे भी बहुत बड़ी भूल हुई है कि आपको लॉक खोलकर हमने वीडियो को डिलीट करने के लिए दे दिया, लेकिन अब तक आपको गालीबाज सीओ होने का दर्जा पूरे बिहार में मिल ही जाता महोदय। नमस्कार, मैं Vishvanath pratap yadav और आप देख रहे हैं NewsBiharNation। अरवल जिले में रविवार के दिन BPSC की अड़सठवीं परीक्षा के दरमियान गोदानी सी महाविद्यालय कॉलेज के पास गेट के बाहर ही ग्यारह बजकर चालीस मिनट पर एक पत्रकार अपना खबर संकलन करने जाता है और सीओ के द्वारा गाली गलौज और मारपीट और मानसिक रूप से प्रताड़ित किया जाता है। दरअसल घटना मेरे साथ ही हुआ था और हम अपने सहयोगी अरविंद कुमार के साथ गोदानी सी महाविद्यालय पर BPSC परीक्षा के खबर संकलन करने के लिए गेट के बाहर से ही ग्यारह बजकर चालीस मिनट पर पहुंचे, जहां पहले से ही एक BPSC का छात्र अंदर जाने के लिए रिगरिगा रहा था, लेकिन वहां पर तैनात पुलिसकर्मी और सीओ के द्वारा उन्हें लेट का हवाला देकर जाने से मना कर दिया गया। लेकिन लगातार वो अंदर जाने के लिए प्रयास कर रहा था, उसी का खबर संकलन कर रहे थे और BPSC के छात्र को अपने जीवन में आगे बढ़ना था और अपने लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए 20 मिनट परीक्षा का समय बच रहा था, लेकिन उसे अंदर नहीं जाने दिया। कहीं ना कहीं उसका भविष्य खराब करने में अरवल जिले के बंसी प्रखंड के सीओ विकेश कुमार का सबसे बड़ा हाथ है, क्योंकि परीक्षा शुरू होने से मात्र 20 मिनट का समय बच रहा था, लेकिन फिर भी उसे लेट का हवाला देकर नहीं जाने दिया। चलिए, उससे तो हमें कोई लेना देना नहीं कि आपका काम है, आपका ड्यूटी है, BPSC का गाइडलाइन होगा कि भाई एग्ज़ाम सेंटर पर पहले आया जाए, लेकिन जब एक पत्रकार खबर संकलन करने जाता है उसके साथ गाली गलौज, मारपीट और मानसिक रूप से प्रताड़ित करना ये कहाँ का न्याय है। बंसी प्रखंड के सीओ विकेश कुमार के द्वारा ऐसा ही वाकया पत्रकारों के साथ किया गया। दरअसल पत्रकार Vishvanath pratap yadav यानी कि मैं और अरविंद कुमार वर्मा जो आज अखबार के पत्रकार हैं, दोनों लोग अपना खबर संकलन करने के लिए गोदानी सी महाविद्यालय के कॉलेज के बाहर गेट के पास से ही वीडियो बना रहे थे। पुलिसकर्मी के द्वारा पूछा गया कि वीडियो क्यों बना रहे हैं, तो हम लोगों ने बताया कि पत्रकार हैं, इसलिए उन्होंने कुछ नहीं बोला। लेकिन फिर सीओ के द्वारा गाली गलौज करते ही अंदर से बाहर निकला गया और पूछने पर बताया गया कि पत्रकार हैं, लेकिन उन्होंने एक नहीं सुना और लगातार गाली गलौज करने लगा। जब जब उसका विरोध किया तो छड़ी लेकर लगातार हमें मारना स्टार्ट कर दिए और हमारा मोबाइल छीन लिए, जिसमें उनका गाली गलौज छात्र के साथ कर रहे थे, उसका वीडियो भी मेरे मोबाइल में कैद हो गया था। वो चाह रहे थे कि इन लोगों का मोबाइल छीनकर वीडियो को डिलीट कर दे ताकि हम सुरक्षित रहें। लेकिन सीओ साहब से हम ये कहना चाहते हैं कि सीओ साहब, जब आप गलत नहीं थे तो हमारा वीडियो क्यों डिलीट किए? सीओ साहब का कहना था कि आप लोग समय से लेट आए हैं, लेकिन हम भी उनसे कहना चाहते हैं कि सीओ साहब, हम पत्रकार हैं, हमारा कोई समय नहीं होता, कभी भी खबर संकलन करने के लिए हमेशा तत्परता के साथ काम करता हूं। जहां तक बात रही उस छात्र का जो एग्जाम हॉल में बैठने जाने के लिए गुहार लगा रहा था, तो उसका अपना भविष्य संवारने के लिए अपने प्रति वो लड़का प्रयास कर रहा था, लेकिन सीओ साहब ने उसे भी चार पांच छड़ी मारकर उसे भगा दिया। लड़का तो भाग गया, लेकिन अंचलाधिकारी बिकेश कुमार के द्वारा दोनों पत्रकारों को जबरन पकड़कर अंदर कॉलेज के अंदर रख दिया गया और उनका मोबाइल छीन लिया गया। लेकिन सीओ साहब को यह शायद पता नहीं था कि पत्रकार चाहे किसी भी परिस्थिति में हो। सीओ साहब का कहना था कि तुम लोग BPSC की हाई लेवल की जो परीक्षा चल रही है उसमें पेपर लीक करवाने के फिराक में थे, लेकिन हम उनसे कहना चाहते हैं कि सीओ साहब, शायद आपको ये पता नहीं है कि 50 मीटर के दूरी पर एक मोबाइल फ़ोन से, जबकि एग्जाम शुरू होने के 20 मिनट पहले किसी भी चीज़ का फ़ोटो नहीं खींचा सकता है मोबाइल में जब एग्ज़ाम चल रहा हो, और गेट के जब बाहर खड़ा है तो सिर्फ वीडियो ही बना रहे थे और गेट के पास जो लड़का अंदर जाने के लिए गुहार लगा रहा था, जिसका भविष्य खराब करने का प्रयास किया गया, जिसका ही हम लोग खबर संकलन कर रहे थे, लेकिन सीओ साहब अपने ताव में रहे और पत्रकारों को पकड़कर मारपीट की और तीन घंटे तक कॉलेज के अंदर रखा गया। जब इसकी भनक अरवल जिले के और भी पदाधिकारियों को लगी तो उन्होंने सीओ को फटकार भी लगाया कि जब बाहर से वीडियो की रिकॉर्डिंग की जा रही थी और पत्रकार होने के नाते खबर संकलन कर रहे थे तो फिर उसे अंदर क्यों लाया गया और अंदर लाया भी गया, क्यों नहीं स्थानीय थाने को हवाले किया गया। अगर वो गलत होते तो उन पर कार्रवाई होती, लेकिन सीओ साहब अपने ताव में रहे और अपने पदाधिकारी होने के धौंस दिखाने का काम करते रहे। वहीं जब सीओ साहब अपने कार्य क्षेत्र से भटकने लगे तो उनको एहसास हुआ कि हमने बहुत बड़ी गलती की है और दो पत्रकारों के साथ गाली गलौज और मारपीट करना उनके लिए कहीं ना कहीं दुश्वार न हो जाए। लेकिन अरवल जिले के बंसी प्रखंड के अंचलाधिकारी विकेश कुमार को साफ साफ कह देना चाहते हैं कि पत्रकार से उलझना भारी पड़ेगा आपको, क्योंकि पत्रकार अपने कर्तव्यों और ईमानदारी पूर्वक काम करने के लिए हमेशा 24 घंटा तत्परता के साथ काम करते रहता है। लेकिन आपने अपने पदाधिकारी होने का धौंस दिखाया और मजिस्ट्रेट होने का धौंस दिखाया और दोनों पत्रकारों को पीट पीट कर अधमरा टाइप का कर दिया, जिसके बाद एक सादे कागज़ पर आवेदन लिखवाया गया कि लिखो कि मैं अपने स्वेच्छा से बिना किसी के कोई शिकायत किए ही घर जा रहे हैं और हमारे द्वारा BPSC परीक्षा में कोई भी बाधा उत्पन्न नहीं हुई। अंचलाधिकारी महोदय, जब हमारे द्वारा कोई भी बाधा उत्पन्न नहीं हुई तो सबसे बड़ा सवाल है कि आप एक पत्रकार को कैसे तीन घंटे तक बंधक बनाकर रख सकते हैं। आखिर ये अधिकार आपको किसने दिया कि आप एक पत्रकार के साथ गाली गलौज और मारपीट कीजिएगा? आखिर ये अधिकार आपको किसने दिया कि एक पत्रकार को मोबाइल छीन लीजिएगा और उसका वीडियो जबरन डिलीट कर दीजिएगा? जब हम सही थे तो हमारा वीडियो डिलीट आपने क्यों किया? एक गाली गलौज करने वाले सीओ का वीडियो कहीं ना कहीं सोशल मीडिया में वायरल हो जाता, जिसका डर सीओ साहब को था। सीओ साहब, आप गालीबाज अंचलाधिकारी हैं और इस पर कार्रवाई होनी चाहिए। अगर आपकी छवि ऐसी ही रहेगी तो आए दिन आम जनता को प्रताड़ित करने का काम कीजिएगा और आम जनता आपसे परेशान हो ही रहा है। सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार आप जनता के साथ भी इसी तरह का भेदभाव करते हैं और उनके साथ भी इसी तरह का गाली गलौज करने का काम करते हैं, लेकिन ये कतई बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। इसके लिए हमने जिला पदाधिकारी महोदय से मिलकर जांच का मांग करते हैं कि जो भी दोषी होंगे उनके ऊपर कार्रवाई की जाएगी। अगर हम दोषी हैं तो हमें भी कार्रवाई होनी चाहिए, लेकिन एक पत्रकार होने के नाते एग्जाम सेंटर के बाहर अपना खबर संकलन कर सकते हैं, ना कि एग्जाम सेंटर में। और हाँ, हम एग्जाम सेंटर के बाहर थे और आप एग्जाम सेंटर के अंदर से ही गाली गलौज करते आ रहे थे और अपना पदाधिकारी होने का धौंस दिखा रहे थे, मजिस्ट्रेट होने का धौंस दिखा रहे थे। लेकिन शायद आप भूल गए होंगे कि एक आम पब्लिक और पत्रकार में थोड़ा तो ज़रूर फर्क होता है, क्योंकि पत्रकार की अपनी कर्तव्य निष्ठा के साथ काम करने की अलग चाहत होती है और किसी भी परिस्थिति में, चाहे रात हो या तूफान आए या बारिश हो या किसी भी परिस्थिति में, चाहे लुक चले या लहर चले, लेकिन पत्रकार अपना काम करने से पीछे नहीं हटता। लेकिन सीओ साहब को शायद एक खबर से बुरी लगी होगी कि कोई ऐसा खबर छपा होगा जो सीओ साहब पत्रकारों को देखना पसंद नहीं करते होंगे, लेकिन जब खबर से एक अंचलाधिकारी को इतनी बुरी लगती है तो आखिर अंचलाधिकारी में कहीं ना कहीं तो दोष जरूर होगा कि अंचलाधिकारी को आखिर खबर लिखने के बाद ऐसी परिस्थिति कैसे उत्पन्न हो गई कि वो मानसिक रूप से प्रताड़ित होने लगे पत्रकारों के सवाल से और पत्रकारों के लेखनी से। आखिर पत्रकारों को क्या समझ कर रख लिए हैं अंचलाधिकारी महोदय, ये तो आप ही बताइएगा और समय आने पर आपको इसका जवाब देना ही होगा। हाँ, एक चीज़ और अंचलाधिकारी विकेश कुमार को कह देना चाहते हैं कि जब आप गाली गलौज, मारपीट और मानसिक रूप से प्रताड़ित कर ही दिए और लगभग 20 छड़ी मार ही दिए तो फिर आप I card देखने वाले कौन होते हैं? जबकि हम बैग लिए हुए थे और बैग में हमारा News Bihar Nation चैनल का लोगो और I card भी था, लेकिन अंचलाधिकारी ने इस पर किसी प्रकार से कोई संज्ञान नहीं लिया और कुछ भी देखना पसंद नहीं किया और सीधा मारना पीटना स्टार्ट कर दिया। और मारपीट खत्म होने के बाद उन्होंने I card मांगा। तो ये कतई बर्दाश्त नहीं किया जाएगा कि आप जब गाली गलौज और मारपीट कर ही दिए हैं तो आपको हम I card क्यों दिखाएं। इससे पहले आप I card हमको देख सकते थे, पूछ सकते थे, जांच पड़ताल कर सकते थे कि हम कौन हैं, क्या है, फर्जी हैं, क्या है। लेकिन आप लगातार आरोप लगाते रहे कि आप लोग फर्जी हो, सिर्फ पैसा तसीलने के लिए पत्रकार बने हो। लेकिन अंचलाधिकारी महोदय को ये कह देना चाहते हैं कि पत्रकार पैसा नहीं तसीलता, अंचलाधिकारी पैसा तसील सकता है लेकिन एक पत्रकार पैसा नहीं तसीलता। और जिले के सभी पत्रकारों को पता है, जिले क्या पूरे देश के पत्रकारों को पता है कि कौन भ्रष्ट है और कौन ईमानदार है। पत्रकार कितना पैसा की वसूली करता है और पदाधिकारी कितना पैसा की वसूली करते हैं, ये सबको पता है। और कौन कितना पैसा की वसूली करता है सबको पता है। लेकिन अंचलाधिकारी महोदय किसी पे बेबुनियाद आरोप न लगाएं, यही आपसे विनती और प्रार्थना करते हैं। आइंदा ऐसी पत्रकारों के साथ दुर्व्यवहार की घटना का अंजाम न दे, नहीं तो आपके साथ भी ऐसी परिस्थिति उत्पन्न कभी न कभी हो ही जाएगी कि आपको पत्रकारों के सामने घुटने टेकने पड़ेंगे। और और इसकी शिकायत Arwal Sp मोहम्मद कासिम के अलावे अरवल जिलाधिकारी जे प्रियदर्शनी, जिला के प्रभारी मंत्री Tej pratap yadav, पंचायती राज मंत्री के अलावे अरवल विधायक महानंद सिंह के द्वारा भी बताया गया कि विधानसभा में सीओ के ऊपर कार्रवाई नहीं होने के बाद आवाज़ उठाई जाएगी और पत्रकारों को भी न्याय दिलाया जाएगा, क्योंकि पत्रकार देश के चौथे स्तंभ हैं और इन पर आंच आए तो समझ लेना लोकतंत्र पर हत्या है। ये अरवल विधायक महानंद सिंह का कहना है। लेकिन उनसे भी आग्रह किया गया है कि पत्रकारों की आवाज़ को विधानसभा में उठाया जाए और ऐसे लापरवाह और गालीबाज अंचलाधिकारी के ऊपर कार्रवाई किया जाए, नहीं तो सड़क से लेकर सदन तक आंदोलन की जाएगी। जय हिंद।
एक चीज़ और कह देना चाहते हैं अंचलाधिकारी बंसी विकेश कुमार महोदय, जिस तरह से आप गालीबाज अंचलाधिकारी के रूप में जिले में प्रदर्शित होने का काम करते, ये आपके लिए सौभाग्य प्राप्त होता कि आपने वीडियो अगर पत्रकारों के मोबाइल से डिलीट नहीं कर दिए होते तो अब तक आपकी गालीबाज अंचलाधिकारी का दर्जा प्राप्त हो जाता और आपकी धज्जियां उड़ जाती। लेकिन आपने वीडियो डिलीट कर दिया, ये हमसे भी बहुत बड़ी भूल हुई है कि आपको लॉक खोलकर हमने वीडियो को डिलीट करने के लिए दे दिया, लेकिन अब तक आपको गालीबाज सीओ होने का दर्जा पूरे बिहार में मिल ही जाता महोदय।